पैठण की दूसरी लीला, लीला क्रमांक पूर्वार्ध 116, त्र्यंबक गमन स्थगित। दूसरे दिन प्रातःकाल उठने के बाद भगवान श्री चक्रधर स्वामी बाईसा की कुटिया में गए। द्वार के अंदर आग्नेय कोने में बाईसा ने भगवान को बैठने के लिए पायदान दिया। भगवान पश्चिम दिशा की ओर मुख करके उस पर बैठ गए। उधर बोने बाइयों ने मन में सोचा कि कहीं मौनदेव बाईसा की कुटिया की ओर तो नहीं चले गए। यही जानने के लिए बाईसा की कुटिया के पास आकर बाहर खड़ी हो गईं। फिर बाईसा से कहने लगी, नागूबाई, हमारे मौनदेव कल रात को हमारे उधर आए नहीं। प्रतिदिन जब हम शाम को भोजन तैयार कर लेती थी तो मौनदेव स्वयं में भोजन के समय आ जाते थे, कल आए ही नहीं। पैठण नगर बहुत बड़ा है, कहीं वे रास्ता तो नहीं भूल गए। परंतु वे भूलने वाले तो नहीं हैं। हो सकता है कि उन्हें कोई भोजन कराने के लिए अपने घर ले गया हो। इस पर बाईसा ने कहा, अरे बहन, वे महात्मा लोग हैं, जिधर गए वहीं के होकर रह जाते हैं। उन्हें जहां अच्छा लगा वहीं बैठ जाएंगे। इतने में उन्हें भगवान की पद रक्षिका वहां पड़ी दिखाई दी। उधर हंस राजा द्वार की दहलीज पर बैठी कभी भीतर तो कभी बाहर देखकर मुस्कुराती जा रही थी। इसके बाद उन बोने बाइयों ने दरवाजे के अंदर झांक कर देखा तो उन्हें अंदर आसन पर बैठे मौनदेव दिखाई दिए। पास आकर वे बाईसा को कोसती हुई कहने लगी, अरे नागूबाई, हमारे मौनदेव यहाँ तुम्हारे पास बैठे हुए हैं और तुम्हें बता और तुम हमें बता ही नहीं रही। मौनदेव पर तूने क्या जादू कर दिया? इस पर भगवान ने कहा, माता, हम यहाँ बैठे हुए हैं। फिर बोने बाइयों ने कहा, मौनदेव जी, कल शाम आप हमारे निवास स्थान पर निवास स्थान पर भोजन करने नहीं आए। हम तो वहां आपकी बहुत देर तक प्रतीक्षा करती रही। इस पर भगवान ने कहा, जब हम नगर में आए तो यहाँ नागूबाई मिल गई तो ये लोग इधर ले आए। रात को हमने भोग नारायण मंदिर में ही निवास किया। फिर बोने बाइयों ने कहा, मौनदेव जी, हमारे सभी सहयात्री त्र्यंबक की ओर जाने के लिए तैयार हो गए हैं, तो चलो हम लोग भी चलते हैं। इस पर नागूबाई ने कहा, अरे बहन, ये तो महात्मा पुरुष हैं, इन्हें त्र्यंबक से क्या लेना है। महात्मा लोग जहां भी रहे वहां तीर्थ बन जाता है। फिर बोने बाइयों ने कहा, अरे नागूबाई, यह तुम कह रही हो, हम तो अपने मौनदेव को लेने के लिए आई हैं, तुम अधिक होशियार मत बनो। फिर उन्होंने भगवान की ओर उन्मुख होकर कहा, मौनदेव जी चलो चलें। इस पर भगवान श्री चक्रधर स्वामी महाराज ने कहा, माता चलो चलें। ऐसा कहकर वे चलने लगे। जब भगवान वहां से चल पड़े तो बाईसा ने कुटिया से बाहर, बाहर आकर उनसे कहा, मौनदेव जी, पुनः यहां अवश्य आना, हमारा ध्यान रखना, हमें अपना ही समझना, हमें पराया मत समझना।
ऐसा कहते हुए बाईसा थोड़ी दूर तक उनके साथ विदा करने आई, फिर वहीं रुक गई। पर भगवान चुप रहे, वे कुछ बोले नहीं। भगवान लोनार तीर्थ स्थान तक बोने भाइयों के साथ गए। वहां गोदावरी नदी के किनारे पर पदरक्षिका उतारी। बोने बाइयां भगवान की पदरक्षिका लेकर नदी पार करती हुई दूसरे किनारे पर पहुंच गई। वहां पहुंचकर उन माताओं ने भगवान को पदरक्षिका पहनाने के लिए मुड़कर देखा तो वह नदी के उस पार ही खड़े दिखाई दिए। भगवान घुटनों तक लगते पानी के मध्य तक आए और वहीं से उन्होंने उन वृद्ध माताओं से कहा कि यहां से वे उनके साथ आगे नहीं जाएंगे, आप लोग जाओ। बोने भाइयों ने एक बार फिर भगवान से कहा, मौनदेव जी, आप हमारे साथ चलें, आपके साथ रहने पर हमारा त्र्यंबक जाना भी सार्थक हो जाता। इस पर भगवान ने पुनः कहा, माता, अब हम नहीं आएंगे, वहां से हमारे लिए भी त्र्यंबक का थोड़ा तीर्थ जल लेते आना। भगवान ने अपने हाथ की अंगुलियों का अनुकार करते हुए कहा, इतना सा त्र्यंबक तीर्थ जल। भगवान के इन शब्दों को सुनकर वहां उपस्थित कुछ अन्य यात्रियों ने भी कहा, ये तो महात्मा पुरुष हैं, ये जहां पर भी रहे वही तीर्थ स्थान बन जाता है, इन्हें वहां जाकर क्या करना है। ऐसा कहकर भगवान पानी में से अपने किनारे पर पहुंच गए। फिर वे वृद्ध माताएं भगवान को पदरक्षिका लेकर भगवान की पदरक्षिका लेकर गोदावरी के इस किनारे पर आ गई और भगवान के श्री चरणों में पहना दी। फिर उन्होंने कहा, मौनदेव जी, हमारे वापस आने तक आप यहाँ पैठण में ही रहना, फिर हम यहाँ से अपने गांव जाएंगे। भगवान चुप रहे और वे वहां से आगे बढ़ गए। लीला का हेतु। मेहकर से निकलते समय भगवान का मुख्य हेतु पैठण तक ही आने का था। कुंभ स्नान के लिए त्र्यंबक के यात्रियों और बने बाइयों का साथ यहां तक आना यह दूसरा हेतु था कि उन्हें मार्ग में लीला, संबंध, ग्रहणादान और दर्शन से सुख फल प्रदान करना। इसलिए भगवान यहां से आगे नहीं गए। नागूबाई को प्रेम साधन प्रदान करने का समय समीप आ गया था, अतः भगवान ने यहीं रहने का निश्चय किया। उधर बाईसा को भी भगवान के प्रति वेद आकर्षण हो गया था, इसलिए उन्होंने भगवान को पैठण में ही रहकर पुनः दर्शन देने का आग्रह किया। बोने भाइयों ने भगवान की श्रीमूर्ति का सुंदर रूप और गुणों का वर्णन कर बाईसा के मन में उनके लिए वेद आकर्षण उत्पन्न किया। बोने भाइयों को भी परस, को भी परमेश्वर संबंधी इस क्रिया का लाभ प्राप्त होगा ही। अंक लीला क्रमांक पूर्वार्ध 116 यहाँ संपूर्ण होती है। एकांक की लीलाओं लीलाएं यहाँ विराम को प्राप्त होती हैं और अब आगे पूर्वार्ध का हिस्सा प्रारंभ होता है। यहाँ से श्री चक्र स्वामी महाराज लोकांत में जाएंगे। एकांत को छोड़कर लोकांत यानी अकेले रहने की बजाय अब लोगों के बीच में रहेंगे। दंडवत प्रणाम। जय श्री चक्रधर स्वामी।